नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो भी क्वेरी है उन सभी का डिटेल में आंसर दिया जाएगा। तो पहला प्रश्न ये है कि लाइफ में बहुत प्रॉब्लम चल रहा है और ये जितना भी प्रॉब्लम है ये मेनली आपके वेल्थ से रिलेटेड है, फैमिली से रिलेटेड है और पीस से रिलेटेड है। तो इन सारे प्रॉब्लम से आप मेनली कब तक निकल पाएंगे? तो यहाँ पर हम सबसे पहले आपके देखें माइंड लाइन के ऊपर में, तो यहाँ हम देख सकेंगे कि इधर पे क्लियर कट हमको आइलैंड के फॉर्मेशंस देखने को मिलेंगे। जब इस तरीके के आइलैंड के फॉर्मेशंस माइंड लाइन पे इवन किसी भी रेखा के ऊपर होता है तो वो समय बहुत ज़्यादा ही स्ट्रगलिंग बीतता है, क्योंकि उस समय पर हमारे पास कोई भी रास्ता बचता नहीं निकलने का, हम फंसे रह जाते हैं। तो ये मस्तिष्क रेखा पे जब भी आता है तो मेंटल लेवल पे बहुत ही ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है, क्योंकि मेंटल पीस नहीं मिल पाता या जिस भी तरह से हमको शांति मिल सके वो सारी चीज़ें नहीं हो पाती है। और ऊपर से सैटर्न माउंट के नीचे अगर, अगर आइलैंड का साइन आ रहा है तो ये समझ लीजिए कि करियर के रिगार्डिंग मेनली स्ट्रगल या स्ट्रेस आपको फेस करना पड़ेगा। ये आइलैंड अभी करियर के रिगार्डिंग प्रॉब्लम दे रहा है, इसके पहले भी आपके आइलैंड बन चुके हैं, जैसे कि मंगल के रेखा के द्वारा भी आइलैंड का साइन यहाँ पर बन चुका है पहले। और ये समय था आपके लाइफ में 21 अप्रॉक्स से लेकर के 23 के मिड में, जिसमें आपको फैमिली, आपके लर्निंग और आपके लाइफ स्टाइल, रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइसेस, स्ट्रगल करने पड़े थे। फ्रस्ट्रेशन और एग्रेशन बहुत भयंकर लेवल का उस समय आपके अंदर रहता था। इसके पहले भी आइलैंड आपको यहाँ पर बना, लेकिन ये जुपिटर माउंट के नीचे बना। तो जुपिटर माउंट के नीचे जैसे कि स्ट्रगल फेस करना पड़ता है मेनली फैमिली, हेल्थ और फैमिली सराउंडिंग्स के रिगार्डिंग और एजुकेशंस के रिगार्डिंग। तो उस समय जैसे बुलिंग होना, प्रॉपर जो है गेन्स नहीं हो पाना स्टडीज़ का या यूटिलाइजेशन ही नहीं हो पाना स्टडीज़ का, तो वो सारी चीज़ें भी आपको 14 से लेकर के 17 के मिड में फेस करनी पड़ी थी। अभी जो स्ट्रगल है ये लास्ट स्ट्रगल है, क्योंकि सैटर्न जो प्रॉब्लम देते हैं वो फाइनल प्रॉब्लम देते हैं ताकि आप फाइनल रिकवरी करें और फिर इसके बाद में आपको मेनली कोई स्ट्रगल ना आए। तो ये आइलैंड के बाद में आपके कोई भी आइलैंड का फॉर्मेशन माइंड लाइन पे नहीं है। छोटे हल्के फुल्के कह सकते हैं कि राहु की रेखाएं हैं और छोटी मोटी रेखाएं जो इल्यूजन्स या भ्रमित कर सकती है, लेकिन मेन जो स्ट्रगल है आपको इसी पीरियड में अभी फेस करना पड़ रहा है। ये आइलैंड का फॉर्मेशन आपके पाम में 26 से लेकर के 29 के एज तक एग्जिस्ट कर रहा है। तो 26 से ही जो है मेनली स्ट्रगल आपको करियर, फाइनेंस इन सब के रिगार्डिंग आना शुरू हो गया। छोटे-छोटे और भी इसके पहले भी एक दो हैं कॉम्बिनेशंस, लेकिन उस समय भी आपकी माइंड लाइन मजबूत थी, पहले भी मजबूत थी, आगे भी मजबूत रहेगी। तो आप हार तो नहीं मानेंगे, हिम्मत नहीं हारेंगे। सॉल्यूशन कहीं ना कहीं से फाइंड कर लेना, ये टेम्परेरी बेस्ड रिजल्ट्स आपको मिल जाएगा। लेकिन ये समय पर एक सजेशन यही है आपके लिए कि आप फ़िलहाल के समय पर आपके पास मुश्किल से मुश्किल अब एक साल और बच रहा है, तो इस समय पर आप कोई भी नया काम शुरू करने के बारे में मत सोचिए। जो प्रेजेंट में चल रहा है प्रेजेंट को ही फॉलो करिए, ऑब्जर्व करिए आपके साथ ये सारी प्रॉब्लम्स क्यों हो रही हैं, सैटर्न ये सब क्यों करा रहे हैं, इस पे अगर आप ध्यान देगा आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। जब भी ऐसा कोई भी कॉम्बिनेशन आता है आइलैंड का तो ऐसे जातक बहुत ज़्यादा भटकना शुरू करते हैं, हर जगह जाना, हर जगह से राय लेना या हर तरह का हाथ आजमाना, हथकंडे अपनाना, ये चीज़ तो बिल्कुल नहीं करना है। इस समय आप स्पिरिचुअलिटी कर लीजिए, दान धर्म पूजा पाठ ये सारी चीज़ें कर लीजिए। और सैटर्न का जो रेमेडी है वो भी आपको सजेस्ट किया जाएगा। सैटर्न प्रॉब्लम नहीं दे रहे हैं आपको, मेन प्रॉब्लम आपको करियर पे आ रहा है, मेंटल पीस पे आ रहा है, क्योंकि सैटर्न आपको प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं फिलहाल के समय पर। तो इस कंडीशन में जितना ज़्यादा शांति से रहा जाए, रहने का प्रयत्न करें। बहुत मुश्किल है, ये मेरे लिए कहना बहुत आसान है, लेकिन यही आपको करना रहेगा। यही करने से सॉल्यूशन मिलेगा, काम ऑटोमेटिकली होना शुरू हो जाएगा। सैटर्न का ये मैजिक अगर, अगर देखना है तो हर चीज़ ईश्वर पे छोड़ देना चाहिए और इवन जो कर्म है उसके ऊपर सिर्फ ध्यान देना चाहिए, और कर्म भी धर्म से ही रिलेटेड अगर ज़्यादा हो तो ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो आपको जो प्रॉब्लम है मोस्ट टू मतलब hard to hard six to seven month और रहेगा, इसके बाद में आपके चांसेस नहीं है। वैसे भी अभी अक्टूबर में आपका अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी एट कंप्लीट ही हो जाएगा, तो मोस्ट प्रोबेबली जो remedies आप करेंगे उससे हो सकता है कि इसी साल के अंत तक आते आते आपका जितना भी काम जो बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज वैसे नहीं हो रहा है वो सारी चीज़ें आपको ठीक हो जाएगी, और जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो सब भी आपके डेफिनेटली सॉल्व यहाँ पर हो पाएंगे। इसके बाद में आपको जो फादर से रिलेटेड या फादर के हेल्थ से रिलेटेड जो प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो उसमें भी बहुत हद तक सुधार सिर्फ और सिर्फ सैटर्न के ही remedies के अतिरिक्त आ जाएगा। और एक यहाँ पर क्या हुआ कि एक यहाँ से प्रोग्रेस लाइन यानी राहु की ही प्रोग्रेस लाइन सैटर्न पे जा रही है और इसी करंट समय पर एक शाखा सूर्य के तरफ झुक रही है। तो ये कंफर्मेशन देता है कि 29 एज रनिंग में, यानी इसीलिए कहा जा रहा है कि 6 से 7 महीने में ही सुधार हो जाएगा, क्योंकि उस समय पर ये जो सैटर्न की लाइन है सेपरेट, ये लाइन ये आपको पैसा देगी, अपॉर्चुनिटीज़ देगी और सडन किसी भी तरह से प्रोग्रेस, क्योंकि राहु रेखा का काम अचानक से लाभ देने का है, अनएक्सपेक्टेड लाभ देने का है, तो वो चीज़ आपके साथ होगी। सूर्य की रेखा जो निकली है ये क्या करेगा, प्रोफेशन ऑर्गेनाइज कर देगा, आ, काम में बरकत या तरक्की या पैसा आना शुरू होगा। और फादर, क्योंकि सूर्य की तरफ रेखा झुक रही है तो फादर से रिलेटेड पॉजिटिव न्यूज़ आपको देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कि इनके जो कैंसर का इलाज है वो कहीं ना कहीं अच्छे से हो जाए या रिकवर वो अच्छे से कर जाए।
बिजनेस बंद भी है तो बिजनेस के रिगार्डिंग ही कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी या सब ऑर्डिनेट अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगा। वाइफ से रिलेटेड गवर्नमेंट जॉब की जहाँ तक बात है तो आपका जो जुपिटर का स्ट्रेंथ है वहाँ तो स्क्वायर का साइन बनता दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छा साइन होता है, ये प्रोटेक्शन का साइन होता है। आपके पाम में सिर्फ यही एक साइन है जो सारी की सारी नेगेटिविटीज़ को ख़त्म कर रहा है, क्योंकि जुपिटर पे स्क्वायर होना यानी कभी भी रिसोर्सेज की कमी नहीं पड़ना, अपॉर्चुनिटीज़ की कमी पड़ सकती है, भाग्य की कमी पड़ सकती है, लेकिन जब भी जिस भी तरह से किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ी वो चीज़ आपके पास आ जाएगी। पैसा नहीं है, ज़रूरत पड़ा पैसों का कहीं ना कहीं से आएगा। बट मेन जो कंसर्न है स्क्वायर का वो होता है मैरिड लाइफ से रिलेटेड। जैसे कि स्क्वायर प्रोटेक्शन का साइन है, जुपिटर पे ये आ रहा है तो मैरिड लाइफ बहुत स्टेबल हो जाती है, सक्सेसफुल हो जाती है। पार्टनर से रिलेटेड तो बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। तो पार्टनर जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उसके, उसमें क्लियर होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट यहाँ पर अवेलेबल है। कब क्लियर होगा ये उनके पाम से जो है निकल के आएगा, लेकिन आपके पाम में कंफर्मेशन है कि उनका गवर्नमेंट जॉब होगा। आपकी फैमिली की कंडीशन बहुत बेटर डेफिनेटली होगी, और इस कंडीशन में जो आप धर्म कर्म करेंगे वो जुपिटर को भी बिलोंग करेगा, तो इसकी स्ट्रेंथ और बढ़ेगी, तो और जल्दी फास्ट जो है इसके रिजल्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको है या, अ, आपके करियर से रिलेटेड है, मेन सैटर्न आपको प्रॉब्लम वहाँ देंगे जहाँ पर आपको सुकून मिलता हो, जहाँ पर एक तरीके से आपका मन लगता हो, क्योंकि आइलैंड का साइन प्रॉब्लम कहाँ देगा, जहाँ पर व्यक्ति की इच्छाएं हैं। तो जहाँ पर इच्छाएं नहीं हैं वहाँ पर देखिए वहाँ सारी चीज़ें स्टेबल दिखेगी। उनके प्रति अगर इच्छा बढ़ गई तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम आ जाएगा। तो ये रेमेडी इसीलिए किया जा रहा है ताकि ये इश्यूज आपका बढ़े नहीं और ईजिली कुछ समय और है ये कट जाए। इसके बाद में कोई काम नहीं हो पा रहा, बनते बनते काम बिगड़ जाता है, तो ये सब राहु और, अ, सैटर्न के नेगेटिव इफेक्ट या आइलैंड के इफेक्ट है। अगर हम आपके लक लाइन की बात करें, आपके लक लाइन में कहीं भी प्रॉब्लम नहीं है। लक लाइन की स्ट्रेंथ को आप देखिए, एकदम स्मूथली ये चल रही है। माइंड लाइन पे हल्का सा ब्रेक लिया इसने, फिर यहाँ से निकल के हार्ट लाइन पे ब्रेक लिया, तो डेफिनेटली करियर में एक से दो बार ट्रांसफॉर्मेशन होता है या एक से दो बार के बाद ही प्रयत्न के बाद काम बनता है। तो जो एक यहाँ पर भी स्ट्रगल लाइन है, एक दो, दो स्ट्रगल लाइन और तीन स्ट्रगल लाइन आपकी लक लाइन पे काट रही है। इनका एज यहाँ पर जज करेंगे तो यही निकल के आ रहा है, ट्वेंटी एट और नाइन का age, thirty five age and thirty nine and forty age. In edges में लॉसेज होगा, इसके बाद में नहीं है। इसके बाद में आपकी लक लाइन को ही हम देखें तो पूरी की पूरी अच्छी स्ट्रेंथ के साथ निकल रही है। इवन अब कोई अगर रेखा भी आ रही है तो मरकरी लाइन में, सन लाइन में या, अ, ट्रायंगल के फॉर्मेशंस में कन्वर्ट हो रही है, जो पैसा बढ़ाता है, बरकत देता है, तरक्की देता है। तो इसीलिए हम लक लाइन में या बाकी सारी जगह पर उतना प्रॉब्लम नहीं फेस कर पा रहे हैं, जहाँ पर हमको सिर्फ मस्तिष्क रेखा में और स्लाइटली हमारा जो लाइफ लाइन है वहाँ पर वरीज लाइन आ रही है। तो इसका जो रेमेडी है, सजेशन है, वो आपको भेजा जाएगा और फैमिली के हेल्थ और सभी के हेल्थ के रिगार्डिंग भी सुधार देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो वरीज लाइन है ये Over thinking, negative thinking, family और अननेसेसरीज वरीज के कारण आती हैं। आप इस चीज़ को देखिए कि आपके पाम में सपोर्टिव लाइन एक्टिव हो रही है। अभी तक कोई सपोर्टिव लाइन नहीं थी 28 तक, करेक्ट 29 के एज में अवेलेबल हो रही है और कंटिन्यू सपोर्टिव लाइन चल रही है। तो अपनों का, दूसरों का, स्पाउस का, सबका सपोर्ट जब मिलता है, प्रकृति का सपोर्ट मिलता है, तो ऐसी रेखाएं आ जाती हैं। ये रेखा जैसी आ रही है आपकी और ज़्यादा प्रोग्रेस लाइन पाम में शुरू हो रही है। इसे सेल्फ मेड लक लाइन कहा जाता है, जो अपने एफर्ट से मिलने वाले लाभ या सक्सेस को रिप्रेजेंट करता है। तो जहाँ पर जो अभी बताया गया कि स्क्वायर का साइन यहाँ पर है, तो ये कंफर्मेशन देता है कि बच्चों के जीवन में तकलीफ नहीं आएगा, उनका फ्यूचर अच्छा रहेगा और इन सारे प्रॉब्लम से छुटकारा आपको max to max six month के अंदर और मिनिमम से मिनिमम थ्री मंथ के अंदर remedies के द्वारा मिल जाएगा। इसका और अनदर कंफर्मेशन ले लेते हैं आपके अनदर पाम पिक पे या लेफ्ट हैंड में। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इस जगह पे आपको आइलैंड का फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा और इसके बाद में उतनी स्ट्रगल या स्ट्रेस लाइन नहीं है। राहु की रेखाएं आपको अलग-अलग तरह से इन्फ्लुएंस कर सकती है अलग-अलग प्रोफेशन या काम के प्रति, लेकिन अब सीधे आपकी प्रोग्रेस लाइन ही माइंड लाइन से निकल रही है और जो लक लाइन है उसमें से मरकरी लाइन निकल रही है, जो वापस से काम में विस्तार या प्रगति को दर्शा रहा है। तो थोड़ा सा और पेशेंस रखें। आपके दोनों सूर्य की स्थिति में त्रिशूल के चिन्ह बायफोर्क का साइन अवेलेबल है, इसलिए आप बहुत सारे लोगों को जॉब दे पाएंगे। और क्यों दे पाएंगे? क्योंकि आपका काम उतने बड़े स्तर का हो पाएगा। त्रिशूल का चिन्ह एक से ज़्यादा माध्यम से पैसा, तरक्की, सम्मान या काम देने वाला रहता है। शनि के क्षेत्र पर थोड़ी हम कह सकते हैं कि पर्वत दबा हुआ है, लेकिन अंततः यहाँ पर खुद एक जो रेखा है वो जुपिटर, शनि से होते हुए जुपिटर पर जा रहा है, तो धीरे धीरे संपूर्ण स्थिति सही होती है और सहयोगी रेखा दोनों हथेली में मजबूत हो रही है, इसीलिए दूसरों के सहयोग से भी बहुत सारे आपके काम बनेंगे। ट्रायंगल का साइन कंफर्मेशन देता है कि जन्म स्थान से दूर तरक्की या प्रॉपर्टी प्रॉस्पेरिटी डेवलप आपका होगा। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आपके अंदर विराजमान ईश्वर को मेरा प्रणाम।